तो News eighteen India देख रहे हैं आप, आपका बहुत बहुत स्वागत है। और जम्मू कश्मीर में चुनाव है, आज पहले चरण के चुनाव है और जम्मू कश्मीर से आर्टिकल तीन सौ सत्तर हटने के बाद पहली बार वहां विधानसभा चुनाव होने जा रहे हैं।
तो एक दशक बाद यानी करीब दस साल बाद चुनाव का होना अपने आप में बेहद महत्वपूर्ण है और अब से बस कुछ ही देर बाद पहले चरण के लिए मतदान भी शुरू हो जाएगा। बड़ी तस्वीर नजर आने लगेगी। सुबह सात बजे से शाम छह बजे तक का ये पूरा वक्त यहां पर मताधिकार के इस्तेमाल के लिए तय किया गया है।
तो वोट यहां पर डाले जाएंगे, वो तस्वीर हम आप तक पहुंचाएंगे। और जम्मू कश्मीर के सात जिलों की चौबीस सीटों पर मतदान आज होना है, जहां जम्मू संभाग के डोडा, किश्तवाड़ और रामबन में वोटिंग होगी, जबकि कश्मीर के अनंतनाग, पुलवामा, शोपियां और कुलगाम जिलों में वोटिंग होनी है।
तो आज पहले चरण का चुनाव, चौबीस सीटों पर दो सौ उन्नीस उम्मीदवार अपनी किस्मत आजमा रहे हैं। जनता तय करेगी कि आखिर कौन जनप्रतिनिधि बनकर जम्मू और कश्मीर के इन जिलों में, इन इलाकों में अपना अधिकार जो है वो जनता के सेवक के तौर पर तय करेगा।
और अब तक के हुए चुनावों में जो निर्दलियों की संख्या है वो इस बार काफी ज्यादा है। पहले चरण में बयालीस प्रतिशत निर्दलीय उम्मीदवार मैदान में हैं और आज के चुनावी मुकाबले में कई बड़े चेहरे मैदान में उतरते हुए दिखेंगे।
और बड़े चेहरों का जिक्र जैसा कि मेरी सहयोगी शिवानी ने यहां पर किया है, तो महबूबा मुफ्ती की बेटी इल्तिजा मुफ्ती पहली बार चुनावी मैदान में है। हालांकि गढ़ यहां पर जरूर माना जाता रहा है, लेकिन पहली बार ताल ठोक रही हैं। बीजेपी के सोफी यूसुफ भी इसी फहरिस्त में शामिल हैं।
और कांग्रेस के पूर्व प्रदेश अध्यक्ष विकार रसूल पहले चरण में अपनी किस्मत आजमा रहे हैं। तो ये तमाम बड़े चेहरे हैं जो आप आज अपनी किस्मत आजमा रहे हैं और सात बजे से वोटिंग की प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। सबीना, मात्र आधे घंटे का वक्त यहां पर बचा हुआ है।
जी, जब जम्मू क्षेत्र के तीन जिलों की आठ सीटों के लिए वोटिंग होगी, कश्मीर घाटी के चार जिलों की सोलह सीटों के लिए वोटिंग होगी और नब्बे निर्दलीय, जैसा कि शिवानी आप भी बता रही थी कि निर्दलीय जो हैं वो भी अपनी एक महत्वपूर्ण भूमिका बतौर उम्मीदवार उतार रहे हैं।
जी,
ऐसे में वो किंग मेकर की भूमिका में नजर आएंगे या फिर जो स्थापित पार्टियां हैं उनका खेल बिगाड़ेंगे। क्या कुछ आज होने वाला है? दो सौ उन्नीस उम्मीदवार चुनावी मैदान में हैं।
तो तमाम तैयारियां की गई हैं और इस बार का जो चुनाव है सबीना बेहद खास भी है, क्योंकि दस साल बाद दो हज़ार चौदह नवंबर दिसंबर का वो महीना था जब चुनाव हुए थे और दस साल बाद पहली बार विधानसभा चुनाव जम्मू कश्मीर में हो रहा है।
जी,
इसके अलावा तीन सौ सत्तर हटने के बाद लोकसभा चुनाव तो एक बार हुआ, लेकिन ये विधानसभा चुनाव पहली बार होगा तीन सौ सत्तर धारा हटने के बाद।
और देखिए तेईस लाख से ज्यादा मतदाता जो है आज अपने मताधिकार का इस्तेमाल करने के लिए बाहर निकले, ये बेहद जरूरी है ताकि घाटी की जो तस्वीर बदल सकती है वो आज देश की जनता के सबसे बड़े हिस्से के पास मौजूद है। पहला चरण जो कि सियासी दिशा की दशा रूपरेखा आज तय कर सकता है।
तो तमाम तैयारियां वहां पर की गई हैं प्रशासन की ओर से भी, क्योंकि जिस तरीके से तमाम जो घटनाएं हुई हैं उनसे बचते हुए और लोगों की सुरक्षा करते हुए, क्योंकि आज अपने मताधिकार का इस्तेमाल करते हुए लोग वहां पर दिखेंगे। बदलती हुई तस्वीर तस्वीर है ये जम्मू कश्मीर की, ये बदलता हुआ कश्मीर है, बदलता हुआ जम्मू है और ऐसे में ये खास तस्वीरें और आज की जो तारीख है वो इतिहास में भी दर्ज हो जाएगी, क्योंकि तीन सौ सत्तर धारा हटने के बाद पहली बार जम्मू कश्मीर में विधानसभा चुनाव हो रहे हैं। तब से लेकर अब तक बहुत बदलाव यहां पर हो चुके हैं, क्योंकि एक सौ सत्तर कानून ऐसे होते थे जो धारा तीन सौ सत्तर हटने के बाद यहां पर लागू हुए, उससे पहले तक वो लागू नहीं होते थे। और रिफत अब्दुल्ला भी इस वक्त हमारे साथ जुड़ रहे हैं। सबीना
जी, और रिफत हमारे साथ मौजूद है। रिफत, बिजबेहरा बहुत खास इल्तिजा यहां से चुनावी मैदान में ताल ठोक रही हैं, पहली बार यहां पर जनप्रतिनिधि के तौर पर, उम्मीदवार के तौर पर यहां पर उतरी हुई है। क्या कुछ समीकरण यहां से नजर आ सकता है आज?
देखिए, यहाँ पे काफ़ी उत्साह समझा जा रहा है, हो सकता है आज, क्योंकि वोटर टर्नआउट बहुत ज़्यादा हो सकता है, ब्रिस्क पोलिंग की एक्सपेक्टेशन है, क्योंकि इस बार कोई बॉयकॉट की कॉल नहीं है। हालांकि जो पुराने इलेक्शंस हुए थे वो दो हज़ार चौदह में हुए थे असेंबली के लिए और उसके बाद आज दस साल के बाद इलेक्शंस हो रहे हैं। और आप देख सकते हैं हम उसी पोलिंग बूथ पे हैं जहां पर अभी महबूबा मुफ्ती को भी वोट देना होगा और इल्तिजा मुफ्ती को भी। लेकिन मैं आपको बता दूं, बिजबिहारा की जो कॉन्स्टिट्यूएंसी है ये वाहिद कॉन्स्टिट्यूएंसी है जहां पे खाली तीन कैंडिडेट्स मैदान में हैं, नेशनल कॉन्फ्रेंस, पी डी पी और बी जे पी के कैंडिडेट्स मैदान में है। और पहली बार इस बार महबूबा मुफ्ती की बेटी इल्तिजा मुफ्ती मैदान में है। तो ऐसे में मुकाबला काफ़ी सख्त है उनका, जो समझा जा रहा है नेशनल कॉन्फ्रेंस के कैंडिडेट डॉक्टर बशीर वीरी के साथ। फिलहाल जिस तरीके से आपने कहा कि करीब तेईस लाख से ज़्यादा वोटर्स जो हैं वो आज अपने मत का इस्तेमाल कर सकते हैं और दो सौ उन्नीस उम्मीदवार मैदान में हैं। चौबीस कॉन्स्टिट्यूएंसीज पे आज पोलिंग होगी पहले फेज़ पे, दूसरा फेज़ पच्चीस को होगा और तीसरा और आखिरी फर्स्ट को होगा।
जी
फिलहाल ये समझा जा रहा है कि इस बार ब्रिस्क पोलिंग होगी, कई रिकॉर्ड टूट सकते हैं पोलिंग के, क्योंकि जिस तरीके से छियानवे के बाद बीच बीच में पोलिंग बहुत कम देखी गई और इस बार ये समझा जा रहा है कि शायद रिकॉर्ड तोड़ पोलिंग हो सकती है।
जी
लेकिन मैं आपको बता दूं कि सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम किए गए हैं। यहाँ जहाँ पर हम हैं पोलिंग बूथ पे, यहाँ बी एस एफ को भी तैनात किया गया है और जम्मू कश्मीर पुलिस के लोग भी यहाँ पे तैनात कर दिए गए हैं। मॉक पोल हो चुका है, सात बजे पोलिंग शुरू होगी और उसके बाद क्या नज़ारा होगा वो हम आप तक पहुंचाएंगे। और आप देख सकते हैं वहां पर भी किस तरीके के इंतजामात सुरक्षा के किए गए हैं। यहाँ पर सी आर पी एफ को कई जगहों पे लगाया गया है, बी एस एफ को, एस एस बी को, जम्मू कश्मीर पुलिस को, और साथ ही हाईवेज पे भारतीय सेना भी तैनात हो। तो फिलहाल अब इसी चीज़ का इंतज़ार है कि सात बजे यहाँ पे पोलिंग शुरू होगी और आप देख सकते हैं कि इन्हीं गाड़ियों में पोलिंग स्टाफ को लाया जाता है, हर गाड़ी पे एक पूरा डिटेल दी हुई है, तो यहाँ पे सिक्योरिटी में कोई चूक ना हो, सिक्योरिटी के भी सख्त इंतजामात कर दिए गए हैं।
जी रिफत, यानी पूरी तैयारी ऐसी है कि लोगों का जो उत्साह है वो और ज्यादा बढ़े और बढ़ चढ़ कर वो इसमें हिस्सा लें, चुनाव में हिस्सा लें, क्योंकि लोकसभा चुनाव में जो वोटिंग परसेंटेज यहां पर निकलकर सामने आया था उससे साफ जाहिर है कि इस बार विधानसभा चुनाव में भी रिकॉर्ड टूटते हुए यहां पर दिखेंगे।
तो फिलहाल ये कहा जा सकता है।
पंपोर से इस वक्त सपना हमारी सहयोगी भी हमारे साथ जुड़ रही हैं। सपना, किस तरीके का उत्साह वहां पर और क्या वो करीबी मुकाबला है, क्या आप देख पा रही हैं इस वक्त?
श्रीनगर से लगभग नौ किलोमीटर की दूरी है और पामपोर में मैं एक पिंक पोलिंग स्टेशन में मौजूद हूं और अच्छी तस्वीर मुझे ये दिखाई दी कि यहाँ कुछ महिलाएं देखिए पहले ही आकर वो बैठ गई हैं। ये जागरूक मतदाताओं की तस्वीर होती है और खास तौर पर कश्मीर में जब दस साल बाद चुनाव हो रहे हैं तब अगर ऐसे मतदाता पहले ही आकर, अभी टाइम है वोटिंग में, लेकिन वो पहले ही आकर बैठ गई। यहाँ दिखाइए जरा, ये पोलिंग स्टेशन बड़े अच्छे तरीके से तैयार किया गया है निर्वाचन आयोग की ओर से। यहाँ पर देखिए आप सेल्फी पॉइंट लगाया गया और इसी के साथ में I T B P के ये जवान हैं जो यहाँ पर तैनात किए गए हैं, क्योंकि हम सब समझ रहे हैं दस साल बाद चुनाव होने जा रहे हैं, काफी उत्साह लोगों में दिखाई दे रहा है, इसलिए सिक्योरिटी के भी खासा इंतजाम किए गए हैं। अगर मैं यहाँ के आ, मुकाबले की बात करूं तो जहूर अहमद मीर जे के पी डी पी से उन्होंने दो हज़ार उन्नीस में यहाँ से सीट जीती थी और पी डी पी का यहाँ पर कब्जा माना गया, लेकिन यहाँ से तीन तीन चार चार पार्टियां हैं जो इस वक्त मैदान में हैं, कई यहाँ पर बूथ बनाए गए हैं और क्योंकि श्रीनगर में जो होता है उसका इंपैक्ट यहाँ पर होता दिखाई देता है, क्योंकि बहुत ज्यादा दूरी नहीं है, सिर्फ नौ किलोमीटर की दूरी है, लेकिन यहाँ पूरी व्यवस्थाएं कर ली गई है। वो देखिए वो बच्चे भी यहाँ पर आ रहे हैं कि वो भी वोटिंग करने आए। मुझे लगता है पहली बार के वोटर हैं। आप लोग वोटर हैं? हाँ, एजेंट है, ये एजेंट है, वो महिलाएं हैं। अगर बात करने की कोशिश करें तो मैं बात करूंगी उनसे और पूछने की कोशिश करूंगी कि क्या मुद्दे रहेंगे, क्योंकि हमने मुद्दे बाकी राज्यों में महिलाओं की देखिए सुरक्षा उनका मुद्दा हुआ करता था कि सुरक्षा उनके लिए एक मुद्दा है। आप लोग पहले ही आके बैठ गए, काफी उत्साह है आप लोगों में। हाँ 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 हाँ, काफी उत्साह है।
हाँ, सच में।
दस साल बाद चुनाव होने जा रहे हैं, कश्मीर की महिलाएं किन मुद्दों पर वोट करने जा रही हैं?
हम चाहते हैं कि कश्मीर को ये अच्छे हो जाए, यहाँ के अब यहाँ का फ्यूचर बच्चों का अच्छा हो, बच्चों का फ्यूचर अच्छा हो जाए हो जाए हाँ बिल्कुल।
हाँ, फ्यूचर अच्छा हो जाए। आप कश्मीरी बोलती हैं, क्या अच्छे फ्यूचर के लिए चाहती हैं?
क्या क्योंकि यहाँ के ये बेरोज़गारी बढ़ गई बहुत ज़्यादा यहाँ पे, और बच्चों का खास कर फ्यूचर अच्छा ब्राइट में।
हाँ, पोलिंग स्टेशन बड़ा अच्छा आप लोगों का तैयार किया गया है और आ, अच्छी तरीके से आप ही के लिए ये बनाया गया है। हाँ हाँ, तो कितनी वोटिंग हो जाएगी, कितने लोग आपके आसपास के आ जाएंगे यहाँ पर बड़ी संख्या में?
सच हाँ। पता पता नहीं, पता नहीं, सब तैयार है तो मुझे पता।
हाँ, सब तैयार हैं, सब तैयार है। अच्छी बात यह है सबीना और शिवानी, देखिए कितने जागरूक मतदाता हैं ये कि कम से कम ये इस बात को बोल रहे हैं कि हम विकास के मुद्दे पर वोट करेंगे, क्योंकि पार्टियां लोग भ्रमित करने की कोशिश करते हैं कि आप धर्म के मुद्दे पर आ जाइए, आप बाकी मुद्दों पर आइए, लेकिन ये लोग रोजगार पर वोट करना चाहते हैं, अपने बच्चों के लिटरेसी रेट पर वोट करना चाहते हैं।
जी सपना, बिल्कुल, यानी कि कुछ सपने भी इनकी आंखों में हैं और उम्मीद करते हैं कि उस जनप्रतिनिधि को वो चुनेंगे जहां उनका भी ये सपना जो हमारी सहयोगी सपना के जरिए सामने रखा गया है, यकीनन पूरा हो। कोमल, आपकी तरफ रुख करेंगे, एक बेहद चर्चित सीट से इस वक्त आप हैं, उसका सियासी समीकरण जरूर जानेंगे, लेकिन इस वक्त की ये तस्वीर भी जहां पर जानकारी आपको दे दें कि जो आ रही है मतदाताओं की ये तस्वीर है।
और मात्र अभी छह बजकर सैंतालीस मिनट सैंतीस मिनट ही हुए हैं, लेकिन भीड़ लगनी शुरू हो चुकी है। देखिए सात बजे से वोटिंग वहां पर शुरू होनी है। एक बड़ा उत्साह, एक बड़ा संदेश वहां की जनता पूरे देश भर को देना चाहती है कि आखिर किस तरीके से वो इस बार अपना उम्मीदवार चुनेंगे।
और इस बार सियासी हवा देखिए यहां पर बदली है, इसे समझना होगा क्योंकि परिसीमन भी हुआ है, अनुच्छेद तीन सौ सत्तर भी हटा है, बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जो मुद्दों के तौर पर अब हम कोमल से समझने की कोशिश करेंगे। कोमल, एक बहुत चर्चित सीट से इस वक्त आप वहीं पर मौजूद भी हैं, क्या समीकरण नजर आता है? क्योंकि शगुन परिहार यहां से है, जिन्हें लेकर खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा था कि बेटी शगुन परिहार जो है वो सिर्फ एक उम्मीदवार नहीं है, बल्कि आतंकवाद के खिलाफ जो बीजेपी के इरादे हैं उनकी जीती जागती मिसाल है, क्योंकि शगुन ने अपने पिता को भी आतंकी हमले में खोया, अपने चाचा को भी खोया। क्या मुकाबला नजर आता है और क्या जनता को लेकर यहां पर वो विचारधारा नजर आती है?
देखिए, बिल्कुल सबीना, आपने बिल्कुल ठीक कहा। देखिए, संवेदनशील इलाका रहा है एक जमाने का, ये दो हज़ार छह तक आतंकवाद का गढ़ माना गया है किश्तवाड़, और आज यहाँ पर लोग खुलकर लोकतंत्र का पर्व मनाने के लिए बाहर आने की तैयारियां कर रहे हैं। कहीं लड्डू तो कहीं हलवा भी बनने की तैयारी कर रहे हैं और हम ये आपको तस्वीरों में दिखाएंगे भी। और इस समय हम जहाँ मौजूद हैं यहीं पे शगुन परिहार आएंगी, अपना वोट कास्ट करेंगी। और आपको बता दें कि यहाँ पर लोगों में इतना अच्छा माहौल है, लोगों को एक बेसब्री से इंतजार था दस साल के बाद अपने उम्मीदवार को चुनने का, और उनको जब ये पता चला कि हम उस बच्ची को इस किश्तवाड़ की नगरी में वोट डालेंगे जिनकी पिता और चाचा ने अपनी जान जो है वो देश के लिए गंवा दी। आपको बता दें कि दो साल दो साल पहले ऐसा हुआ था, एक दर्दनाक हमला हुआ था जिसमें उनकी दोनों की जान चली गई थी, लेकिन आज उनके लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी डोडा में आए, किश्तवाड़ में अमित शाह ने रैली की और ये भी कहा कि इस बच्ची को जिताना है क्योंकि यहाँ से आतंकवाद को खत्म करना है। तो एक जीती जागती तस्वीर शगुन परिहार तो यहाँ से है, लेकिन कड़ा मुकाबला उनका नेशनल कॉन्फ्रेंस के साथ है क्योंकि वो भी मिनिस्टर रह चुके हैं नेशनल कॉन्फ्रेंस के साथ, और ये सज्जाद अहमद जो किचलू है उनके साथ एक मुकाबला है। और एक पहली बार जो अखाड़े में उतरी है बच्ची, जिसको राजनीति का भी पता भी नहीं था, लेकिन उसको यहाँ पर एक ऐसा चैलेंजिंग कुर्सी पे उसको बिठाया है, तो दूसरी तरफ उसके साथ उसके साथ जो कड़ा मुकाबला है वो सज्जाद अहमद किचलू का है। तो अब यहाँ के जो लोग हैं उनको लग लग रहा है कि नहीं, अब लोकतंत्र का पर्व मनाने के लिए आखिरकार वो इंतजार की जो घड़ी है वो खत्म हो चुकी है। दस साल के बाद लोग अपना नुमाइंदा चुनेंगे। और जम्मू खासकर जम्मू संभाग की बात करें तो शगुन एक अकेली महिला है जहां ये चुनाव लड़ रही है भाजपा की तरफ से। तो लोगों का माहौल तो बहुत खुशनुमा है, लोगों की लंबी लंबी कतारें लगना थोड़ी देर में शुरू हो जाएंगी, कुछ मिनट बाकी हैं। जहां इतने सालों का इंतजार था वहां कुछ मिनट रह गए हैं, फिर सेकंड रहेंगे और लोग अपना वोट डालना शुरू कर देंगे और जल्दी फिर रिजल्ट आएगा।
जी
तो फिर देखना होगा कि सरकार भी आखिर किसकी बनती है। अखाड़े में तो सब उतरते हैं और सबको लगता है कि जीत उसकी होगी, लेकिन वो वक्त बताता है कि जीत की होनी किसकी है। जी।
जी।